हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम Ma History का MHI-01 का ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो से आपका बेनिफिट ये होने वाला है कि जो MA History MHI-01 का जो syllabus है बहुत बड़ा है, ऑलमोस्ट 30 से ज़्यादा चैप्टर हैं। पर इस वीडियो के अंदर में मैं आपको 15 टॉपिक्स बताने वाला हूं, उसके बेसिस पे कौन-कौन से क्वेश्चंस बनते हैं वो बताने वाला हूं, जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी आपको बुक को कंप्लीट करने में, आपके syllabus को कंप्लीट करने में। इवन लास्ट टाइम पे जब आपका Exam हो, जैसे कल Exam है, तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा आपको शॉर्ट टाइम पे पढ़ने के लिए कि क्या पढ़ कर जाएँ तो आपको अच्छे नंबर आ सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। पर स्टार्ट करने से पहले कुछ रिक्वेस्ट है आप सभी बच्चों से। पहला रिक्वेस्ट ये है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, और अगर ये वीडियो आपके लिए वैल्यूबल है, आपको अच्छी लगती है, आपके लाइफ में यूज़ में आती है, आपके काम में, तो कमेंट करके ज़रूर उसको अप्रिसिएट करें। ठीक है, और दूसरा रिक्वेस्ट ये है दोस्तों कि MA History MHI-01 का मैं पहले ही एक वीडियो डाल चुका हूं, जिसके अंदर मैं लास्ट 5 इयर्स के जो क्वेश्चन पेपर है वो मैंने सॉल्व करवाया था। अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो वो देख लें, क्योंकि उस वीडियो को देखने के बाद इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी इन टॉपिक्स को कवर करने के लिए। ठीक है, तो पहले वो ज़रूर देख लें, अपना notes तैयार कर लें उससे, फिर इस वाले वीडियो को देखें जिससे आपको हेल्प मिलेगी। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन टॉपिक से। सबसे पहला जो टॉपिक आता है आरंभिक मानव समाज का आता है। पहला ही टॉपिक, पहला ही चैप्टर हैगा आपका MHI-01 का आरंभिक मानव समाज। अब आरंभिक मानव समाज क्या था, जहां पर हम बात करते हैं कि मानवों का उद्भव कैसा हुआ, ठीक है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ठीक है, होमो एरेक्टस, होमो सेपियंस, होमो सेपियंस सेपियंस, आधुनिक मानव, इन सब के बारे में मैंने आपको पढ़ाया था बहुत अच्छे से आपके MHI-01 के पहले ही चैप्टर के अंदर में। तो आपको जाना है प्लेलिस्ट के अंदर में, पहला चैप्टर उठाना है, पढ़ना है, वहाँ से ये क्वेश्चंस बनते हैं कि होमो सेपियंस कैसे थे, आधुनिक मानव कैसा था, उनका जीवन व्यापन किस तरीके से करते थे, ठीक है, उनकी जो जीवन शैली थी वो किस पर निर्भर थी, वो खाने पीने के लिए क्या करते थे, तो इनके बेसिस पे क्वेश्चन बन जाता है और ऑलमोस्ट ईजी होता है आंसर लिखना, क्योंकि पहले भी कई बार हम इसको पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो इसका पहला टॉपिक ये इंपॉर्टेंट टॉपिक के तौर पर हम इसको मार्क करते हैं। दूसरे टॉपिक की हम बात करें दोस्तों तो पशुपालक खाना बदोशी दूसरा हमारा टॉपिक रहता है। पशुपालक खाना बदोशी क्या होता है कि ऐसा समूह, ठीक है, जो अस्थायी तौर पर एक जगह पे टिकते नहीं है, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं, ठीक है, घूमतू समूह है, और उनके साथ में पशुपालक का एक झुंड होता है, पशुओं का झुंड होता है। ठीक है, पशु पालने का एक रीजन भी होता है कि अगर मान लो एक जगह से दूसरी जगह घूम रहे हैं, कभी खाने की कमी हुई, खाना नहीं मिल रहा, तो हम क्या करें, पशुओं का उपयोग कर सके खाने के तौर पे।
उनके पशुओं के झुंड में सौ से ज़्यादा जानवर होते थे, ठीक है। और वो अकेले नहीं कि मतलब ये नहीं कि मैं अकेला घूम रहा हूँ सौ जानवर लेके, ऐसा नहीं, उनका पूरा कुंभा होता था, पूरा झुंड होता था, दस बारह पचास लोगों का जो उनका समूह होता था वो घूमता था, सौ दो सौ पाँच सौ जानवर लेकर घूमते थे एक जगह से दूसरी जगह, जो पशुपालक खाना बदोशी कहलाते थे। इसमें जो क्वेश्चन बनता है, क्वेश्चन ये बन जाता है कि पशुपालक खाना बदोशी की विशेषता बताओ, ठीक है। अगर विशेषता की बात करते हो तो इसमें आप सामाजिक विशेषता और आर्थिक विशेषता बता सकते हो। सामाजिक विशेषता की अगर हम बात करें, मतलब विशेषता ही नहीं कि कमियां भी विशेषता के तौर पे दिखती हैं कई जगह पे, तो सामाजिक विशेषता की बात करते हैं यहाँ पर, तो हम पहले बताते हैं कि भैया जो पशुपालक खाना बदोशी थे वो अस्थायी तौर पे रहते थे, एक जगह पे फिक्स नहीं था उनका, जगह कहीं भी घर बनाए और वहां पे वो रह लिए, ठीक है। आज वहां का काम खत्म हुआ तो दूसरी जगह चले गए, तो ये हम यहाँ पर हम इसको बता सकते हैं, ठीक है, समझ में आता है। दूसरी चीज हम बताते हैं कि वो जो एक दूसरे से लेन देन करते थे ना, विनिमय, वो वस्तु विनिमय करते थे। वस्तु विनिमय क्या होता है कि भैया हमने कोई चीज दिया, टॉप कोई चीज दिया, चीज के बदले में हमने कोई दूसरा चीज ले लिया, तो वस्तु विनिमय कहलाता था, ठीक है। तो वो करते थे। वो सब्जी, मांस, दूध, अन्य भोजन पे निर्भर रहता था उनका। धार्मिक अनुष्ठान भी क्या करते थे, जिसमें बलि प्रथा के बारे में भी हमें जिक्र मिलता है कई जगह पे, ठीक है, पशु बलि के बारे में। बहुपति या बहुपत्नी का उनके अंदर में प्रचलन था। बहुपति मतलब क्या, एक से ज्यादा पति रखना, और बहुपत्नी मतलब क्या, एक से ज्यादा पत्नी रखना, यह उनका धार्मिक प्रचलन चल रहा था, ठीक है। शादी के विभिन्न विभिन्न मान्यताएं थी उनके अंदर में, ठीक है। और छोटे बड़े जानवरों का रखा जाता था अपने मतलब समूह में जो पालते थे ना, छोटे बड़े जानवर भी पाला करते थे, ठीक है। छोटे जानवर में मेनली इनका जो जानवर हुआ करता था वो घोड़े होते थे, पर घोड़े की संख्या कम देखने के लिए मिलती थी, भेड़, बकरी, गाय, इन सब की ज़्यादा संख्या में देखने के लिए मिलती थी, ठीक है। इस तरह से ये जानवरों को पालते थे। कुत्ता इनका प्रमुख जानवर के तौर पे देखा गया। रीज़न ये होता था कि इनको सुरक्षा प्रदान करना, भोजन की खोज में इनका आसानी से ढूंढना, ठीक है, सुअर, कुत्ता, इन सब की चीज़ें आसानी रहती थी। और दूसरी चीज़ क्या रहता था कि जो कुत्ता, सुअर, ये जो जानवर थे वो किसी तरह का स्पेशल भोजन उनके लिए जरूरत नहीं पड़ता था। जैसे गाय के लिए हमें घास चाहिए चाहिए, कुत्ता के लिए ऐसा नहीं था, वो जो आप खा रहे हो उसका बचा खुचा वो खा पी कर रह लेते थे। तो इस तरह की चीज़ें यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाती है। और आर्थिक इसकी विशेषताओं की बात करें, पशुपालक खाना बदोशी की आर्थिक विशेषताओं के बारे में, तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि पशु को वो धन की तरह मानते थे भैया कि ये क्या है, पशु क्या है, धन है, ठीक है, धन दौलत सब कुछ वही है। विभिन्न प्रकार के पशु पालते थे, वो अलग अलग तरह के पशु पालते थे, ठीक है, जिनकी शैली में परिवर्तन हुआ, धीरे धीरे जीवन शैली में परिवर्तन हुआ उसके समय के साथ साथ में। और कुछ लोग जो कुछ समूह था वो धीरे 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 कृषि की ओर बढ़ने लगा और वहां से कृषक समूह का उत्पन्न होना शुरू हो जाता है, ठीक है। और उन्होंने कई जगह पे विशाल साम्राज्य स्थापित करे, ठीक है। जब एक जगह से दूसरी जगह जाते थे ना तो कहीं पे टकराव हो जाता था, टकराव होने के बाद अगर वो जीत गए तो वो धीरे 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 करके विशाल साम्राज्य स्थापित करते हुए चले गए, ठीक है, समझ में आता है। तो ये दूसरा टॉपिक हमारा पशुपालक खाना बदोशी का था। अब हम तीसरे टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तीसरा टॉपिक कहता है भैया कांस्य युगीन समाज। इसके अंदर में तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो आ जाता है कांस्य युगीन समाज है क्या, दूसरा क्वेश्चन बनता है यहाँ पर, पहला आ गया क्वेश्चन दूसरा क्वेश्चन बनता है कांस्ययुगीन समाज में नागरीकरण, नगरीकरण जो नगर व्यवस्था होता है उसको, और तीसरा बनता है कांस्ययुगीन समाज में लेखन कला का विकास। तो यहाँ पे तीन क्वेश्चन हो गए। अब तीनों के बारे में एक एक करके बात करते हैं। कांस्य युगीन मतलब क्या होता है? कांस्य मतलब होता है जो तांबा होता है, तांबा, ठीक है। युगीन मतलब पूरा टाइम पीरियड, और समाज मतलब उसका उपयोग करने वाला, ठीक है। ऐसा टाइम पीरियड जहां पर तांबे का उपयोग होना शुरू हो चुका था तो उसे कांस्य युगीन कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है भैया कांस्य युगीन समाज के बारे में बताओ, तो आप कांस्य युगीन समाज के बारे में बताओगे जहाँ पे धातु के औजार उपलब्ध हो गए थे, ठीक है। इससे पहले का जो टाइम पीरियड थे वहाँ पे हम पत्थरों के औजार से बनाते थे, पत्थरों के औजार से काम करते थे। जो चौथा क्वेश्चन हम पढ़ेंगे तो वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा। तो कांस्य युगीन समाज में हम धातु के औजार बना रहे थे। यहाँ पे जो लोग थे, जो मजदूर थे, उनका आपस में क्या हुआ, श्रम का विभाजन हुआ कि भैया ये वाला काम वो करेगा, ये वाला काम वो करेगा, तो आपस में श्रम विभाजन हुआ। जैसे मैं हिस्ट्री का टीचर हूँ तो मैं हिस्ट्री पढ़ाऊंगा, और आप स्टूडेंट हो तो आप क्या करोगे, The e nub की यूट्यूब पे जाओगे, वहां से पढ़ोगे, सीखोगे, समझोगे और अच्छे नंबर लेकर आओगे पेपर में, और अपनी सभी दोस्तों को बताओगे कि The e nub के थ्रू आपने पढ़ा था, और कमेंट करके भी जरूर बताओगे कि क्या रिस्पॉन्स रहा है आपके इस वीडियो का, ठीक है। आपको कहीं बेनिफिट मिला है या नहीं मिला है, कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों, ठीक है। और दूसरी बात करते हैं हम यहाँ पे, दूसरा क्वेश्चन जो बनता है नगरीकरण का बनता है। यहाँ पे कांस्ययुगीन समाज में नगरीकरण, नगरीकरण का क्या बनता है यहाँ पे, लोग क्या कह रहे थे जब कांस्ययुगीन समाज में हथियारों का उपयोग होना शुरू हुआ। हथियार मतलब ये नहीं कि बंदूक भाला ये सब नहीं, हथियार मतलब औजार, अलग अलग तरह के जो वेपन्स थे, ठीक है, उसका उपयोग करना शुरू किए। क्योंकि इससे पहले का जो टाइम पीरियड था वहां पे पत्थरों का औजार बनता था। पत्थरों का औजार बनने के कारण क्या हुआ दोस्तों कि वो सही तरीके से वो चला नहीं पाते थे, पर जब वो धातु का औजार करने बनाने लगे तो धातु के औजार में क्या वो धारदार होने लगा, तेज एकदम नोकीलादार धारदार होता था, ठीक है, तो उसका उपयोग आसानी से कर पाते थे, ठीक है, और वो सुरक्षित भी रहता था उनके यूज करने में, ठीक है। तो धीरे धीरे वो परिवर्तन हुआ, समाज में परिवर्तन हुआ, और एक जगह से वो दूसरी जगह क्या हुए, विस्थापित होते चले गए, नगरीकरण वो बनता गया, विस्थापित होते चले गए, ठीक है। और धीरे धीरे जब विस्थापित होते गए तो उन्होंने क्या किया, एक पूरा झुंड बनाया, शहर बनाया, गांव बनाया, इस तरह से धीरे धीरे वो विकसित होते चले गए और उन्होंने राज्य राजनीतिक तक की विशेषताओं को उभारा, ठीक है। राजनीतिक विकास क्या, राजनीतिक विकास मतलब क्या, अब जैसे मान लो मैं एक जगह पर रह रहा हूँ, ठीक है, अब मैं एक जगह पे रह रहा हूँ, अकेले रहा था बहुत टाइम तक, एक बंदा आया तो उसको भी मैंने बोला भैया चलो इतना ज़मीन मेरा हो गया, इतना ज़मीन तुम्हारा हो गया, तुम रह लो, ठीक है। इसने क्या किया, अब ये रहने लगा, अब इसने अपने साले को बुला लिया, ठीक है, बीवी का भाई को भाई इग्नोर नहीं कर सकते तो उसने बुला लिया उसे भी। अब वो दो जने रह रहे हैं, ठीक है, अब एक साइड में दो जने, एक, एक साइड में एक जने। अब कभी मान लो लड़ाई वड़ाई हो तो भैया मैं तो फंस जाऊंगा ना, अकेले हूँ, तो मैंने क्या सोचा कि यार मैं भी अपनी बीवी के साले को बुला लेता हूँ, अभी शादी नहीं हुई है बट फॉर एग्जाम्पल हमने भी बुला लिया भाई। अब हम भी दो हो गए, वो भी दो हो गए। अब हम दोनों तो भाई बंदे ने हमने अपनी सेफ्टी के लिए बुलाया था, अब ये जो साले आए ना ये बड़े कमीने निकल गए यार, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, अपने दोस्तों को बुला लिया, इसने अपने दोस्तों को बुला लिया, इसने अपने दोस्तों को बुला लिया। अब ये धीरे धीरे समाज क्या वो बढ़ता चला गया। ये तो मैं फॉर एग्जाम्पल आपको समझा रहा हूँ।
धीरे धीरे बढ़ता चला गया। अब आपसी टकराव होगा, उसको रोकने के लिए हम कुछ रूल रेगुलेशन तो बनाएंगे ना, तो उस रूल रेगुलेशन को हम चलाने के लिए राजनीतिक व्यवस्था का उत्पन्न हुआ जो नगरीकरण के अंदर में दिखता है। उनके घर का स्ट्रक्चर अलग अलग तरीके से बनना शुरू हुआ, उसको दिखता है, ठीक है। धार्मिक अनुष्ठानों के अंदर में उनका परिवर्तन हुआ, उसको दिखता है यहाँ पर, ठीक है। आपके बुक में अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है और मैंने पढ़ाया भी है, और MHI-01 का जो क्वेश्चन पेपर करवाया था ना, उसके अंदर में भी ये वाला टॉपिक्स मैंने बताया है, तो वहाँ पर आपको इसकी हेल्प मिल जाएगी दोस्तों। यहाँ पे जो तीसरा क्वेश्चन बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेखन कला का विकास। लेखन कला के विकास के बारे में हम बात करें कांस्ययुगीन समाज के अंदर में, तो यहाँ पे क्या होता है कि किलाकार विधि के द्वारा, ठीक है, किलाकार विधि के द्वारा लिखा जाने लगा। वहाँ पे क्या करता था, चिकनी मिट्टी की एक पट्टिका बनाई जाती थी और उसके ऊपर सरकंडे का किलाकार के थ्रू वहाँ पे कुछ चीज़ें लिखा जाता था और वही किलाकार मेथड कहलाता था, और उसको बाद में सुखाकर एक सूचना पट के तौर पर उपयोग में लाया जाता था, ठीक है। तो लेखन कला का धीरे धीरे विकास हो रहा था और वहाँ पे अलग अलग भाषाओं का उपयोग किया जाने लगा, ठीक है, अलग अलग तरीके की चीज़ें सीखी जाने लगी और जो लिखने का कला था उसका विकसित हुआ, ठीक है। जैसे कछुए की खाल, चीन के अंदर में क्या किया जाता था, कछुआ जो कछुआ होता है ना, कछुए की खाल के ऊपर में जो ऊपर का कवर होता है उसके ऊपर में लिखा जाने लगा, पेड़ की छाल के ऊपर में लिखा जाने लगा। भारत के अंदर में क्या किया जाता था, मेसोपोटामिया भारत के अंदर में जो मेसोपोटामिया के अंदर में, भारत के अंदर में स्पेशली नहीं हम कह सकते, मेसोपोटामिया के अंदर में चिकनी मिट्टी के ऊपर में पट्टिकाएं बनाई जाती थी और सरकंडे के डंडे से नुकीलेदार बनाकर उसको किलाकार मेथड के थ्रू उसको लिखा जाता था। तो ये लेखन कला यहाँ पर हमें देखने के लिए मिल जाता है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, हमारा चौथा क्वेश्चन आ जाता है पूरा पाषाण कालीन समाज और नव पाषाण कालीन समाज, ठीक है। यहाँ पे पूरा पाषाण कालीन समाज के अंदर में क्या आता है कि ये नॉर्मली पूछा जाता है कि पूरा पाषाण कालीन समाज क्या है, उसके बारे में बताइए, वहाँ के सामाजिक स्थिति के बारे में बताइए, और सेम क्वेश्चन यहाँ पे नव पाषाण काल के साथ में भी बनता है। पूरा मतलब होता है पुराना, पाषाण मतलब होता है पत्थर, तो पुराने पत्थर का जो युगीन मतलब समाज या कालीन मतलब होता है क्या, टाइम पीरियड समाज। तो पुराने पत्थर का जो उपयोग हो रहा था ना, ठीक है, या पुराने पत्थरों का जो टाइम पीरियड था ना, उसको पूरा कालीन पूरा पाषाण काल के, के तौर पर नाम पर हम जानते हैं, ठीक है। पुराने पत्थरों का जो टाइम पीरियड था उसको हम पूरा पाषाण काल के नाम से जानते हैं। और वहाँ का समाज किस तरह था, तो वो डिपेंड करता था पुराने औजारों पे, भारी औजारों पे, क्योंकि पत्थर के औजार होते थे, ठीक है, पत्थर का भाला, पत्थर का हथौड़ी, पत्थर का छेनी, सब कुछ पत्थर का, तो भारी हुआ करते थे, ठीक है, उसको शिकार में उपयोग करते थे, उसमें जान की खतरा ज़्यादा रहता था। क्योंकि अब मान लो आपके पास बड़ा सा पत्थर है, बहुत बड़ा सा पत्थर है, और आपको शेर को मारना है, तो शेर को मारना है भैया, शेर तो आएगा नहीं आपके पास उठकर कि चलिए जी विश्वजीत जी आप तो मारना चाहते हो शेर को, चलो मैं आपके पास आ गया अब मार लो, ऐसा तो होगा नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होना। तो आपको वहाँ पे क्या होता था कि औजार बड़े थे तो उसके कारण से वो शेर के पास जाते थे मारने के लिए, पता चला वो शेर के पास मारने गए, शेर पहले से ही भूखा बैठा था कि यार बेटे आज मैं तुझे ही मारूंगा, शेर ने उसको मार दिया, खत्म।
पर धीरे धीरे जब परिवर्तन होना शुरू हुआ, जब ऐसे हम कांस्य युगीन समाज में पहुंचे तो वहाँ पे छोटे औजार उपयोग करने लगे, जिससे हम दूर से फेंक कर मार देते थे, शेर मर गया खत्म, अब खाएंगे हम शेर को, ठीक है, शेर पार्टी करेंगे। तो इस तरीके से चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। नौ पाषाण मतलब क्या होता है? नौ मतलब नया, पाषाण मतलब पत्थर, नए पत्थरों का जो यूज उपयोग हुआ, ठीक है, काल आया, वहाँ पे धीरे धीरे क्या हुआ कि औजारों का वजन घटता चला गया, औजारों के डिजाइन घटते चले गए, मतलब डिजाइन मतलब अलग अलग परिवर्तन हुआ, धीरे धीरे वहाँ पे समाज में परिवर्तन देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन इस वाले टॉपिक से भी क्वेश्चंस बनने के उम्मीद रहते हैं। अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं दोस्तों फटाफट, ठीक है। अगला टॉपिक हमारा कहता है अरब में इस्लाम का उदय। भाई ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से ऑलमोस्ट पाँच से सात क्वेश्चन बने थे जब हम M A history M H I zero one का क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे थे लास्ट फाइव ईयर्स के। अरब में इस्लाम के उदय के बारे में हम बात करते हैं तो अरब में इस्लाम का उदय किस प्रकार से हुआ, ठीक है। इसके अंदर में हम देखते हैं कि शक्तिशाली राजवंश का उदय हुआ सबसे पहले तो, ठीक है, शक्तिशाली राजवंशों का अरब में उदय होता है और उन उदय के बाद, राजवंशों के उदय के बाद यहाँ पे कुछ हिस्सों में उपजाऊ मिट्टी थी, ठीक है, जो अरब था उसके कुछ हिस्सों में उपजाऊ मिट्टी थी, वहाँ पे महंगी वस्तु का उत्पादन स्तर को बढ़ाया गया, ठीक है। धीरे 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 वहाँ पे राज्य के अंदर में पुरोहित लाए गए, जो वहाँ पे होते ना मौलवी पुरोहित, उस तरह की चीज़ें पुरोहित लाए गए, ठीक है। मक्का व्यापारिक केंद्र के उभरा, मक्का जो था सऊदी अरेबिया, मक्का मदीना, ठीक है, मुसलमान वो इस्लाम धर्म का सबसे पवित्र स्थल के तौर पर मक्का मदीना को माना जाता है। तो मक्का एक व्यापारिक केंद्र के तौर पर उतरा उभरा। एकेश्वरवाद मतलब उन्होंने अपनी एक आइडियोलॉजी बनाई कि एक ही ईश्वर होता है, एक ही को मानो आप, ठीक है, बाकी कोई ईश्वर नहीं है, इस तरह की वो बनाई। पैगंबरी परंपरा में उन्होंने बिलीव शुरू किया। पैगंबरी परंपरा का मतलब क्या होता है कि भैया खुदा एक क्या करता है, भगवान क्या करता है, अपने आप अपने आप हर जगह तो अवेलेबल नहीं हो सकता ना, तो वो अपने एक बंदे को अवेलेबल करता है जो जिसको हम मोहम्मद पैगंबर के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, उनको मैसेंजर ऑफ द गॉड के नाम से भी जाना गया, ठीक है। पैगंबर मतलब ये होता है कि खुदा खुदा का संदेशवाहक, ठीक है, भगवान का संदेशवाहक इसके तौर पे जाना गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे अरब का इस्लाम का उदय भी हम देखते हैं, ठीक है। छठा क्वेश्चन आ जाता है भैया, छठा पॉइंट पे आते हैं। छठा पॉइंट कहता है सामंतवाद में प्रशासनिक व्यवस्था पतन और चरण वन चरण टू। यहाँ पे अगर आप बात करोगे तो सामंतवाद एक क्वेश्चन, सामंतवाद का प्रशासनिक व्यवस्था दो क्वेश्चन, सामंतवाद का पतन तीन क्वेश्चन, सामंतवाद का चरण एक चार क्वेश्चन और सामंतवाद का चरण दो पांच क्वेश्चन, ठीक है। कई जगह पे ये दोनों एक साथ पूछ लिया जाता है, कई जगह पे सामंतवाद और प्रशासनिक व्यवस्था एक साथ पूछ लिया जाता है, कई बार सामंतवाद और प्रशासनिक पतन एक साथ पूछ लिया जाता है, ठीक है। इस तरीके से चार क्वेश्चन यहाँ पे पांच क्वेश्चन बनते हैं। अब एक एक के बारे में बात करते हैं। सामंत होते कौन थे? चलिए आप कमेंट करके बताइएगा दोस्तों सामंत होते कौन थे, क्योंकि मैंने अभी तक बहुत सारी वीडियोस में सामंत के बारे में बात किया है और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इसका आंसर पता होगा, ठीक है। तो फटाफट कमेंट करके बताइएगा कि सामंत आपके हिसाब से होते कौन थे। इनके प्रशासनिक व्यवस्था की बात करें तो एक बहुत सुचारू रूप से चलाया जाता था, ठीक है। इनके पास खुद की सेना हुआ करती थी, राजा द्वारा इनको परमिशन मिलता था सेना रखने के लिए। और रीज़न क्या होता था कि राजा को इन फ्यूचर कभी जरूरत पड़ा तो ये अपनी सेना मदद करेंगे, आर्थिक रूप से इनका सहयोग करेंगे, सब कुछ यहाँ पे रहता था।
ठीक है, तो इस तरह से सामंतवाद चलता है। सामंतवाद का पतन के पीछे क्या रहता है कि आपसी विद्रोह, ठीक है, जो राजा से आपसी विद्रोह करने लगे, राजा से अलग होने की मांग करने लगे। उसके बाद होता था विदेशी आक्रमण होना, ठीक है, महामारी फैलना, ये इस तरह की चीज़ों चीज़ें चल रही थी ना। साम्राज्य का विस्तार करना, अत्यधिक सीमा का विस्तार करना, ठीक है, राज्य व्यवस्था का खड़ बिगड़ बिगड़ना, ये सारी जो चीज़ें थी ना वो सामंतवाद को वहाँ पे धीरे धीरे पतन की ओर लेके गई। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। इस तरह से सामंतवाद वाला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हो जाता है। और सामंतवाद के अंदर में यहाँ पे बनता है क्वेश्चन चरण एक चरण दो। चरण एक चरण दो का मतलब क्या है कि सामंतवाद को टोटल दो पार्ट में डिवाइड किया गया, दो चरणों में डिवाइड किया गया। हम दूसरे चरण और पहले चरण की बात करें तो ऐसा कुछ खास नहीं है कि अलग अलग चीज़ें थी। जहाँ पे हमें जो कॉमन चीज़ें दिखती हैं, चरण एक में थोड़ी कम चीज़ें थी और चरण दो में दूसरी, ठीक है। तो यहाँ पे हम सामंतवाद का हम जब भी बात करते हैं तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि सामंतवाद के अंदर में जनसंख्या में बहुत तेजी से वृद्धि होना शुरू हुआ, ठीक है, वृद्धि होना शुरू हुआ। कृषि उपज में वृद्धि हुई, कृषि का जो क्षेत्र था, ठीक है, उसमें कृषि के क्षेत्र में भी इसका इजाफा देखने के लिए मिला। निजी तौर पर कृषि में बढ़ोतरी हुई। निजी तौर पर मतलब क्या, मैं खेती करने के लिए एक्साइटेड होने लगा, मैं खेती करने लगा। अभी कुछ समय पहले तक एग्जाम्पल के लिए बताऊँ तो आपको, मेरे फादर दिल्ली में ही रह रहे थे और दिल्ली में ही काम कर रहे थे। उसके बाद उनको अचानक से माइंड में आया कि भैया मुझे गांव जाना चाहिए और गांव में खेती करना चाहिए, ठीक है, तो वो वहाँ पे शुरू करने दिए खेती करना, ठीक है। तो क्या होता था, निजी तौर पर कृषि के ऊपर जोर दिया जाने लगा, ठीक है, गैर कृषि वस्तु का उत्पादन शुरू हुआ, ठीक है, सामाजिक ढांचे में बदलाव हुआ, अलग अलग तरीके से सामाजिक ढांचे में बदलाव हुआ, एक्सपेरिमेंट किया जाने लगा। तो इस तरह से चीज़ें आपको देखने को मिल जाती है और यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाता है। सातवां क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों, यूनान में दास परंपरा, ठीक है। उससे पहले हम रफ कर लेते हैं थोड़ा सा, जिससे हमें ये समझ में आए चीज़ें, ठीक है, रफ करते हैं फटाफट, फिर उसके बाद हम आगे सातवां क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों आप सबसे उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ में आ रहा होगा और आप इसके ऊपर जो भी रिस्पॉन्स होगा आपका वो दोगे, अपना प्यार बरसाओगे, ठीक है। चलिए हम अगला क्वेश्चन सातवां क्वेश्चन करते हैं फटाफट। सातवां क्वेश्चन कहता है यूनान रोमन में दास व्यवस्था। यहाँ पे दो क्वेश्चन बन जाते हैं, एक तो यूनान में दास व्यवस्था और दूसरा बन जाता है दूसरा क्वेश्चन रोमन में दास व्यवस्था। दोनों में सेम चीज़ क्या आ जाता है कि दोनों का टाइम पीरियड जो था ऑलमोस्ट आगे पीछे थोड़ा सा था पर सेम था। और यहाँ पे ये देखने के लिए मिल जाता है कि जो यूनान में और रोम में जो दास थे उनको मजदूर के समान माना जाता था, ठीक है, उनके ऊपर एकाधिकार माना जाता था कि भैया पूरी तरह से इनका अधिकार हो, जो बोलते थे वो करना पड़ता था उन्हें, ठीक है। और भी कई सारी चीज़ें थी वहाँ पे, जैसे दास व्यवस्था के अंदर में वो भी धन की तरह ट्रीट करते थे, जैसे मैंने बताया ना पीछे कि जानवरों को धन मानते थे हड़प्पा सभ्यता वाले, तो यहाँ पर रोम और यूनान में भी ये चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं दोस्तों, और इसको फॉलो किया जाता है, ठीक है, समझ में आता है। अगले अगले हम बात करें दोस्तों यहाँ पर अगले टॉपिक का, तो इंका सभ्यता के बारे में आ जाता है कि इंका सभ्यता क्या थे, इन, इंका सभ्यता क्या था।
इसके बारे में हम बात करें दोस्तों, इक्का सभ्यता के बारे में बात करें या माया सभ्यता के बारे में बात करें तो यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि बस्तियाँ, जो इंका सभ्यता था, दो सेकेंड मेरा ना कर्सर है वो गायब हो जाता है, ठीक है, क्योंकि मुझे राइटिंग पैड का आइडिया नहीं चलाने का ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे हमारा सातवां क्वेश्चन क्लियर हो गया था। सातवां क्वेश्चन के बाद हम आठवां क्वेश्चन पे आते हैं कि इंका सभ्यता और माया सभ्यता, यहाँ पे दो क्वेश्चन बन गए। इंका सभ्यता के बारे में हम पहले बात करें तो इंका सभ्यता एक अमेरिकन, ठीक है, अमेरिकन जन समुदाय था जो अमेरिका में रहता था, ठीक है, और उनके बेसिस पे ये इंका सभ्यता का विस्तार शुरू होता है, अलग अलग जगह पे बढ़ना शुरू होता है, ठीक है, तो ये इंका सभ्यता कहलाता है। वहीं पर अगर आप माया सभ्यता की बात करो दोस्तों, तो माया सभ्यता के अंदर में क्या होता था, बस्ती को उत्सव केंद्र के तौर पर जाना जाता था, ठीक है, उत्सव केंद्र के चारों ओर विशाल चौक बनाए जाते थे माया सभ्यता के अंदर में दोस्तों, ठीक है। माया सभ्यता में क्या होता था कि उत्सव केंद्र होता था, एक उत्सव केंद्र के अंदर में चारों तरफ से क्या होता था, बैरिकेटिंग करके बैरिकेटिंग की जाती थी, ठीक है, एक तरह से मतलब चारों तरफ से विशाल चौक बनाया जाता था, एक तरह से ये मान के चलो। बस्तियों में कुछ बस्तियों में कुछ निर्माण, कुओं का निर्माण किया जाने लगा, ठीक है। माया सभ्यता के अंदर में बताया गया कि जो बस्ती हुआ करती थी उसके अंदर में कुएं, वेल का निर्माण किया जाने लगा, ठीक है। मेहराबी छत का निर्माण किया जाने लगा। मेहराबी मतलब क्या होता है, छत के ऊपर में छज्जा, छज्जे ऊपर छज्जा, ऐसा करके आपने गाना सुना होगा ना, तो जो छज्जा वर्ड है ना वो मेहराबी का उपयोग किया जाने लगा, वो वो माया सभ्यता के अंदर में हमें इसकी पता चलता है, ठीक है। भवन भवन भव्य आकार के बनाए जाने लगे, भवन का जो आकार होता था वो बड़ा होने लगा, तो इस तरह से यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। अब इंका सभ्यता के बारे में बात करें तो जो इंका सभ्यता है वो दक्षिण अमेरिका के मूल निवासी के तौर पर जाने गए। इंका सभ्यता के जो लोग थे वो कृषक थे, खेती थी बाड़ी करते थे भैया, कृषि बाड़ी पे रहने वाले लोग थे, गरीब लोग थे, इस तरह से ये कृषक के तौर पे जाने गए, ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे तेरहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में मजबूत स्थिति में थी वो, तेरहवीं से पंद्रहवीं शताब्दी के अंदर में जो इंका समुदाय था वो बहुत मजबूत स्थिति में, प्रतिदिन कपड़ों का दान किया जाता था जाता था, जाल पापड़ से काट कर सड़क का निर्माण किया जाता था, ठीक है, नदी नदी पर पुल का निर्माण किया जाता था। तो इस तरह से इंका सभ्यता और यहाँ पे माया सभ्यता को दोनों को दर्शाया है दोस्तों, ठीक है, समझ में आता है। अब अगला क्वेश्चन, नौवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नौवां क्वेश्चन से पहले थोड़ा सा इसको हम रफ कर लेते हैं जिससे हमें ये चीज़ें समझ में आए जल्दी, ठीक है। दोस्तों ये जितने भी टॉपिक्स हैं आपके सभी बुक से ही हैं, तो फटाफट इसको देख लीजिएगा, अपने बुक से आपको हेल्प मिलेगी, बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। यहाँ पे अब नौवें क्वेश्चन की हम बात करें, कृषि के प्रारंभ होने के संक्षिप्त विवरण। प्रारंभ होने के संक्षिप्त विवरण क्या, पहले लोग क्या करते थे, पशु को पालते थे, ठीक है, पहले लोग क्या करते थे, पशु को पालते थे। पशु पालने के बाद क्या होता था भैया, वो बड़ा हुआ, बड़े होने के बाद बेच दो। तो यहाँ पर उन्होंने कृषि का संक्षिप्त विवरण के अंदर में क्या हुआ, पशु को पालने लगे, पशु पालने के लिए भाई किसी दूसरी जगह चले गए, बस गए, वहीं पे रह गए। तो इस तरह से धीरे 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 करके क्या हुआ, थोड़ा सा डोमिनेशन बढ़ता है और पशु के क्षेत्र में, जो पशुपालन के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा क्रांति आती है। क्रांति आने का मतलब क्या हो जाता है, इन द सेंस कि लोग जागरूक होने लगे, ठीक है, धीरे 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 खुद चीज़ों को संभालने लगे, तो वहाँ पे कृषि के क्षेत्र में विस्तार होता है, वितरण में विस्तार यहाँ पे हमें देखने के लिए मिल जाता है। दसवां टॉपिक की हम बात करते हैं दोस्तों, तो दसवां टॉपिक हमारा कहता है, दो सेकेंड, ये जो कर्जर में लेके चल रहा हूँ ना दोस्तों, आज बहुत ज़्यादा बैड एक्सपीरियंस दे रहा है मुझे रियली, ठीक है। यहाँ पे दसवां क्वेश्चन कहता है पूर्व आधुनिक काल में चीन के धार्मिक विचार, ठीक है। चीन चीन के धार्मिक विचार की बात करोगे तो यहाँ पे कहते हैं शिक्षा और से, सार्वजनिक सेवा पर बल दिया गया। चीन के अंदर में शिक्षा और सेवा के ऊपर में बल दिया गया कि भैया ये हमारे सेवा कर सकते हैं, मतलब सेवा सेना के ऊपर में, ठीक है। पूर्व आधुनिक काल में चीन के धार्मिक विचारों की हम बात करते हैं तो शिक्षा के ऊपर में बल दिया जाना, सार्वजनिक सेना पे बल दिया जाना, ठीक है, देवी देवताओं की पूजा करना, अत्यधिक मात्रा में देवी देवता का माना जाना, ताओ धर्म की स्थापना कराना, ठीक है, और चीन के महायान राजा के तौर पे अत्यधिक प्रभाव दिखाना। तो इस तरह से जो चीज़ें थी ना चीन के अंदर में धार्मिक विचार को दिखाता है। यहाँ पे अगला हम पॉइंट के बारे में बात करें, ग्यारहवां क्वेश्चन पॉइंट्स के बारे में हम बात करते हैं। तो ग्यारहवां पॉइंट हमारा कहता है कि मध्यकाल में जनसंख्या परिवर्तन। जनसंख्या परिवर्तन क्या हुआ कि टाइम से साथ साथ धीरे धीरे लोग मर भी रहे थे, ठीक है, और लोग बर्थ भी ले रहे थे। ये सारा कुछ चल रहा था, कॉमन चल रहा था चीज़ें, कितने लोग मरे इतने लोग जिंदा हो गए, ठीक है, समझ में आता है। तो यहाँ पे जो जनसंख्या परिवर्तन होता है तो कई सारे कारण रहते हैं। अगर मान लो कोई बीमारी फैल गई, कोरोना फैल गया, कुछ भी फैल गया, कोई पुराना बीमारी फैल गया, कोई युद्ध कर दिया बाहर से, तो वहाँ पे जनसंख्या परिवर्तन होता था, उसके हिसाब से फिर रूल रेगुलेशन बनाया जाता था। आज भारत के अंदर में पिछले कुछ सालों के अंदर में बहुत सारे लोग मरे, अगर वो जिंदा होते तो अभी कई सारी चीज़ें होती, वो भी शायद नेट यूज़ कर रहे होते, आप अपनी वीडियो नहीं देख पाते पूरी, ठीक है। एक ही घर में रहते तो एक ही वाईफाई से सब यूज़ कर रहे होते तो आप चला नहीं पाते और मैं आपके लिए वीडियो नहीं बना पाता, आप The e nub को फिर सब्सक्राइब नहीं कर पाते और आप अपने दोस्तों तक पहुँचा नहीं पाते। तो यहाँ पे क्या दिखने के लिए मिल जाता है कि जनसंख्या परिवर्तन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जिसके अंदर में आधुनिक देवी देवताओं के ऊपर में मान्यता दी जाने लगी, ठीक है। तो मान्यता दी मतलब ये नहीं कि वेरीफाई करना था कि भैया देवी देवता है, ऐसा नहीं। मान्यता देने का मतलब क्या, लोग प्रचलन में आए कि यहाँ पे मंदिर है, मंदिर में जाना है, पूजा करना है, पाठ करना है, ये, ठीक है। तो इस तरह से चीज़ें बदलती हुई जाती हैं। बारहवां क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों। बारहवां क्वेश्चन कहता है यूरोप में, ठीक है, बारहवां क्वेश्चन यहाँ पे कहता है, दो सेकंड कहाँ चला गया कर्जर, हाँ, यहाँ पे बारहवां क्वेश्चन कहता है कि यूरोप के शहरों का विकास, ठीक है, शहरों का विकास किस प्रकार से हुआ, यूरोप का विकास और शहरों का विकास यहाँ पे हम बात करते हैं। तो यूरोप के अंदर में शहरों का विकास किस प्रकार से हुआ, तो ये देखोगे तो यहाँ पे श्रम की प्रधानता उन्होंने महत्वपूर्ण मानी। श्रम की प्रधानता मतलब क्या, जो श्रम है, मजदूर है, उसको इंपॉर्टेंस देना शुरू किया। निजी उपभोग के महत्व को महत्व दिया गया। निजी उपभोग मतलब क्या, आप खुद उगाए आपने खुद खाया, ठीक है, आपने खुद उगाया खुद खाया, वो निजी उपभोग हुआ। मैंने पढ़ा आपको पढ़ाया, वो निजी उपभोग नहीं हुआ, ठीक है। मैंने पढ़ा और मैंने खुद अपनी वीडियो से पढ़कर दोबारा Exam दिया, मैं मैं मेरा उपभोग हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो कृषि समाज था, ठीक है, यूरोप के शहरों के अंदर में कृषि समाज हो गया, ठीक है, इस्लाम का उदय हो गया, तो ये सारा कुछ यहाँ पर इसी एक ही टॉपिक के अंदर में हम इसको कवर कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है। यूरोप के अंदर में शहरीकरण के बारे में बात करें तो अलग अलग जगह पे अलग अलग धार्मिक उदय का भी टाइम पीरियड देखने के लिए मिल जाता है। कृषि तकनीक का विकास होता है दोस्तों। अरब में औजारों का, औजार जो थे असरदार बनना शुरू हुआ, जीवन निर्वाह की पद्धति सीमित थी, उसको वो उसमें विकास हुआ, ठीक है। सीमित प्राकृतिक उर्वरक उसकी चिंता की जाने लगी, ठीक है। कीटनाशक के लिए कबूतरों और मंडूक पालते थे लोग, अलग अलग तरह के जानवरों को पाला जाने लगा कीटनाशक के लिए। कबूतर पता होगा दोस्तों कि खेत के अंदर में जाकर वो चूमता है, तो या फिर वो बीज निकाल रहा होता है, या फिर वो जो कीड़े होते हैं, ठीक है, केचू वेचू, उनको वो निकाल रहा होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन भी हो जाता है। तेरहवां क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो भारतीय समुद्री व्यापार। अब भारत क्या है, भारत का जो स्ट्रक्चर है इस तरह का कुछ वी शेप में स्ट्रक्चर है। यहाँ पे आपका आ जाता है बंगाल की खाड़ी, ठीक है, और बांग्लादेश हमारा इस तरह से। तो इधर से तो हम डायरेक्ट सामान इधर बेच सकते हैं, ठीक है, पर अगर मान लो अमेरिका से आ रहा है, अमेरिका यहाँ पर है, ठीक है, अमेरिका यहाँ पर है, अब यहाँ से सामान क्या कैसे भेजूँ इधर, तो उसके लिए हमने क्या किया, ठीक है, जो उसके लिए क्या किया हमने समुद्री व्यापार में रास्ता बनाया, ठीक है, जैसे सिल्क रूट हो गया, ठीक है, और रेशम मार्ग हो गया, तो अलग अलग तरह से हमने रास्ता बनाया। तो समुद्री व्यापार में बढ़ोतरी, समुद्री व्यापार में बढ़ोतरी होने का एक कारण ये भी था कि बंदरगाहों की उपलब्धता बढ़ती चली गई, ठीक है, बंदरगाहों की उपलब्धता बढ़ी तो उस पर जो आते थे टैक्स देते थे, टैक्स देते थे उस टैक्स का उपयोग होता था, ठीक है, और भी अलग अलग तरीके से यहाँ पे भारतीय समुद्री व्यापार का बढ़ोतरी हमें देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। चौदहवां क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, चौदहवां पॉइंट जो हम बात करें तो विज्ञान के क्षेत्र में आधुनिक विकास। आधुनिक विकास होता क्या है, जैसे आप विज्ञान के क्षेत्र में आधुनिक विकास मतलब क्या, नए नए तकनीक का उपयोग करना। पहले क्या होता था, आपको बुखार होता था तो आप क्या करते थे कि गए डॉक्टर के पास में, उसने एक थर्मामीटर जैसा वाला झाड़ने वाला लगा दिया, उसको ऐसे करके रगड़ वगड़ कर साफ वाफ करके और आपको बोला रख लो, ठीक है। पर अगर आप किसी नए डॉक्टर, आज के ज़माने के डॉक्टर के पास जाते हो तो वो क्या करेगा, एक मशीन देगा, डिजिटल मशीन, उसको बोलेगा आप मुंह में रखो या फिर हाथ में लगाओ, और एक टाइम पीरियड के बाद, एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद उसमें टू टू करके आवाज़ बनेगा, ठीक है। तो ये क्या हुआ, आधुनिक विकास होना शुरू हुआ। पहले जो लोग हुआ करते थे, ठीक है, पहले के लोग क्या करते थे कि अलग अलग तरीके से अपना जीवन व्यापन करते थे। अब ये इन्होंने क्या किया कि आधुनिक विकास के कारण से युद्ध जैसी स्थिति बननी शुरू हुई। भारत और पाकिस्तान के बीच में हम बात करते हैं कई जगह पे, ठीक है, अलग अलग तरह के हथियारों की होड़ बढ़ गई, लोगों के अंदर में निजी हथियार रखने का शौक जगा, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पे विज्ञान के क्षेत्र में आधुनिकता के बारे में देखते हैं। और युद्ध जो थे लंबे लंबे समय तक चले जाने लगे, बड़े बड़े परमाणु बम, बड़े बड़े हथियार बनाए जाने लगे। तो ये सारा कुछ यहाँ पे चौदहवें पॉइंट में आ जाता है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, ठीक है, हमारा पंद्रहवा क्वेश्चन आ जाता है बारूद बारूद क्रांति और युद्ध क्रांति के यहाँ पे। बारूद क्रांति मतलब क्या, जहाँ पे हथियारों का स्वदेशी निर्माण किया जाने लगा, और युद्ध क्रांति क्या, जहाँ पे युद्ध के अंदर में पार्टिसिपेट करने के लिए आपसे मांगा गया। ऐसा नहीं कि आपकी मर्जी नहीं थी, आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते थे। कहने का मतलब ये कि एज लाइक एग्जाम फी आपने उसको पे किया, ठीक है। तो विज्ञान के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा आधुनिकता हुई। बारूद और क्रांति के क्षेत्र में बात करें तो कई जगह पे लोगों ने उसका बारूद और क्रांति का उपयोग किया, ठीक है। और कई जगह पे ये दिखाया जाता गया कि किस तरह से चीज़ें चेंजेस हो रही थी। बारूद क्रांति मतलब क्या, नए नए हथियारों का उपयोग किया जाना, ठीक है। बारूद क्रांति मतलब नए नए हथियारों का उपयोग किया जाना, और युद्ध क्रांति मतलब सही तरीके से सुचारू रूप से इन सभी चीज़ों को रेगुलेट करना, ठीक है। इस तरह से युद्ध क्रांति कहलाता है। जब तक किसी को नहीं पता चलता जब तक तो ठीक होता है, जब पता चल जाता है तो यहाँ पे सारा कुछ गड़बड़ होता है दोस्तों, ठीक है। समझ में आ रहा है? वीडियो कैसी लगी है आप कमेंट करके बताइएगा। यहाँ तक ये वीडियो थी, पंद्रह पॉइंट्स मैंने कवर किए, ऑलमोस्ट तीस से ज़्यादा चैप्टर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम पंद्रह पॉइंट्स के अंदर में हमारा पूरा ऑलमोस्ट कवर हो जाता है। तो friends thank you watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best. और दोस्तों रात के एक बज रहा है, ठीक है, करेक्ट एक बज रहा है। कई जगह पे शायद बोलने में गड़बड़ हुआ होगा तो आप उसको एडजस्ट कीजिएगा। और आई होप सो मैंने अपनी तरफ से बहुत कोशिश की कि आपको मैं अच्छे से समझा पा रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको कहीं पे कोई दिक्कत आता है तो आप कमेंट करके कॉल करके पूछ सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और M A history M H I zero one two three four five कोई भी एम एच आई जो Ma History के बुक है ना, वो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उसको खरीद ले। उससे बेनिफिट ये होने वाला है कि आपको चीज़ें समझ में आएंगी और आप अच्छे से कर पाओगे। अगर आप उन बुक को नहीं लेते हो तो फिर थोड़ा सा दिक्कत भी होता है पढ़ने में कि किस तरह से पढ़ रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, क्या बेस्ट है, वो चीज़ें रहती हैं। अक्सर आपके मन में क्वेश्चंस होता है तो वहाँ पे आपको वो बुक हेल्प करेगी। तो friends thank you watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.